हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपिका, jayash familykitchen में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं मकर संक्रांति बस आने ही वाली है। तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे तिल और गुड़ के लड्डू। तो देखिए दोस्तों, मैंने इधर लिया हुआ है 250 ग्राम तिल, धुली हुई तिल ली है मैंने। तो ये देखिए, मैंने साफ तिल ली है, आप कोई सी भी तिल ले सकते हैं। और मैंने लिया है इधर 250 ग्राम गुड़। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम तिल को भून लेते हैं। तो हमने आ, लो फ्लेम में भूनना है इसे। तो कंटिन्यू चलाते हुए हम इसे भून लेते हैं। दोस्तों, फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखना है। तो हम इसे भून करके तैयार कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारी जो तिल है वो भून करके तैयार हो गई है और आ, उसका कलर भी थोड़ा चेंज हो गया है। तो हमारी तिल अच्छी तरह से भुन चुकी है। तो हम इसे अब एक अलग बर्तन में निकाल करके रख देते हैं। तो दोस्तों, अब हम फिर से पैन को चढ़ा देंगे गैस पर और अब हम डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच घी। तो हम एक चम्मच घी इसमें डाल देते हैं। घी डाल डालने से आ, गुड़ के लड्डू का स्वाद बढ़िया बनेगा। तो अब हम डाल देंगे इसमें गुड़। और दोस्तों आ, घी तो डाल दिया हमने, गुड़ भी डाल दिया। तो अब दोस्तों, अब हमें गुड़ मेल्ट करने के लिए इधर पे मैंने लिया है बिल्कुल जो छोटी चम्मच होती है, तो बस वही एक छोटी चम्मच मैंने ये देखिए पानी लिया हुआ है। बस एक ही चम्मच लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे। तो ये मैंने छोटी चम्मच लिया है पानी और हम इसे चलाते हुए बिल्कुल धीमी गैस पर हम गुड़ को मेल्ट कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने एक चम्मच पानी डाला है, तो इस वजह से कितने जल्दी गुड़ मेल्ट होने लग गया है। और ये देखिए अच्छी तरह से पूरी जो गुड़ है वो मेल्ट हो चुका है।
ये देखिए दोस्तों, हमारा जो गुड़ है वो झाग छोड़ने लगा है। तो हम गैस को एकदम लो करके रखेंगे। तो इसी तरह से हम चलाते हुए थोड़ी देर पकाएँगे। हमें गुड़ को ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो हमारा जो गुड़ है वो हार्ड हो जाएगा और हमारे gud k laddu बनेंगे नहीं तिल के। तो ये देखिए, अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा जो गुड़ है वो अच्छी तरह से पका है या नहीं पका है। तो हम लेते हैं एक कटोरी में पानी, नॉर्मल पानी लिया हुआ है मैंने। इसमें दो तीन ड्रॉप डालेंगे गुड़ के और इसे हम चेक करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए एकदम परफेक्ट बन करके तैयार हुआ है, हाथों में चिपक भी नहीं रहा है। तो हमारा जो गुड़ है वो बन करके तैयार है। तो दोस्तों, हमारा गुड़ पक चुका है। तो अब हम इसमें यहाँ पे मैंने ली हुई है दो तीन इलायची, हरी इलायची को मैंने कूट लिया था, तो वही पाउडर है ये, उसे डाल देते हैं। और मैंने इधर पर थोड़ी से ड्राई फ्रूट्स लिए हुए हैं, तो ये आपकी चॉइस है, अगर आपको डालना है तो ठीक है, वरना मत डालिए। तो डाल देते हैं और अच्छी तरह से मिला करके हमने जो तिल्ली हुई है हम वो ऐड करेंगे। तो हम आ, दोस्तों इलायची पाउडर और थोड़ी से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे तो हमारे जो तिल और gud k laddu हैं उनमें स्वाद थोड़ा आ, अच्छा हो जाएगा। तो देखिए मैंने इधर डाल दी है तिल, अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने तिल को मिला लिया है। और देखिए दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है, तो हमें बिल्कुल आराम से ही लड्डू बनाना है। तो हम हाथ गीले कर लेंगे पानी से। और ये देखिए इस तरह से हमें गरम गरम में ही बना कर के तैयार करना है। ठंडा हो जाएगा हमारा ये गुड़ और तिल तो लड्डू नहीं बनेंगे। तो इस बात का ख़ास ध्यान रखना है, लेकिन हमें अपने हाथ का भी ध्यान रखना है कि हमारा हाथ जले नहीं। तो हम पानी का इस्तेमाल करके इस तरह से लड्डू बना लेंगे। ये देखिए एकदम बढ़िया सा बन करके तैयार है। और फटाफट से हम गरम गरम में ही सारे लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने तिल और gud k laddu बना करके तैयार कर लिए हैं।
तो दोस्तों, ये देखिए हमारे लड्डू बन कर के तैयार हैं। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों, अगर आपके लड्डू नहीं बन रहे हैं तो दोस्तों आ, आप इसे धीमी आंच पर फिर से थोड़ा सा गर्म करके बना लीजिए लड्डू।